ओम क्लीम कृष्णाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY OF LIFE में मैं neelam shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कल की कथा सुनने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत आभार। और अब भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करके आज की पावन कथा का प्रारंभ करते हैं। ऋषि कहते हैं कि छेड़ा हुआ सिंह, अत्यंत रोष में भरा हुआ सर्प तथा सदा कुपित रहने वाला शत्रु भी वैसा अनिष्ट नहीं कर सकता जैसा कि संयम रहित चित्त कर डालता है। मांसभक्षी प्राणियों तथा अजितेंद्रिय मनुष्यों से लोगों को सदा भय रहता है। अतः उनके निवारण के लिए ब्रह्मा जी ने दंड का विधान किया है। दंड ही प्राणियों की रक्षा और प्रजा का पालन करता है, वही पापियों को पाप से रोकता है। दंड सबके लिए दुर्जय होता है और वह सभी प्राणियों को भय पहुंचाने वाला है। दंड ही मनुष्यों का शासक है, क्योंकि उसी पर धर्म टिका हुआ है। संपूर्ण आश्रमों और समस्त भूतों में दम ही उत्तम व्रत माना गया है। अब ये दम क्या होता है? देखिए, उदारता, कोमल स्वभाव, संतोष, दोष दृष्टि का अभाव, गुरु शुश्रूषा, प्राणियों पर दया और चुगली न करना, इन्हीं को शांत बुद्धि वाले संतों और ऋषियों ने दम कहा है। धर्म, मोक्ष तथा स्वर्ग ये सभी दम के ही अधीन हैं। जो अपना अपमान होने पर क्रोध नहीं करता और सम्मान होने पर हर्ष से फूल नहीं उठता, जिसकी दृष्टि में सुख और दुख एक समान है, उस धीर पुरुष को प्रशांत कहते हैं। जिसका अपमान होता है वह साधु पुरुष तो सुख से सोता और सुख से जागता है तथा उसकी बुद्धि कल्याणमयी होती है, परंतु अपमान करने वाला मनुष्य स्वयं ही नष्ट हो जाता है। ऐसे में अपमानित पुरुष को चाहिए कि वह कभी भी अपमान करने वाले की बुराई न सोचे और अपने धर्म पर दृष्टि रखते हुए भी दूसरों के धर्म की निंदा न करें। जो इंद्रियों का दमन करना नहीं जानते वे व्यर्थ ही शास्त्रों का अध्ययन करते हैं, क्योंकि मन और इंद्रियों का संयम ही शास्त्र का मूल है, वही सनातन धर्म है। संपूर्ण व्रतों का आधार दम ही है। छहों अंग सहित पढ़े हुए वेद भी दम से हीन पुरुष को पवित्र नहीं कर सकते। जिसने इंद्रियों का दमन नहीं किया उसके सांख्य, योग, उत्तम कुल, जन्म और तीर्थ स्थान सभी व्यर्थ हैं। योग वेत्ता द्विज को चाहिए कि वह अपमान को अमृत के समान समझकर उससे प्रसन्नता का अनुभव करे और सम्मान को विष के तुल्य मानकर उससे घृणा करे, क्योंकि अपमान से उसके तप की वृद्धि होती है और सम्मान से तप का क्षय हो जाता है। पूजा और सत्कार पाने वाला ब्राह्मण दुही हुई गाय की तरह खाली हो जाता है। जैसे गौ घास और जल पीकर पुष्ट हो जाती है, उसी प्रकार ब्राह्मण जप और होम के द्वारा पुनः ब्रह्म तेज से संपन्न हो जाता है।
संसार में निंदा करने वाले के समान दूसरा कोई मित्र नहीं है, क्योंकि वह आपका पाप लेकर अपना पुण्य दे जाता है। निंदा करने वालों की कभी भी स्वयं निंदा ना करें। अपने मन को रोकें। जो उस समय अपने मन को वश में कर लेता है, अपने चित्त को वश में कर लेता है, वह मानो कि अमृत से स्नान करता है। इसलिए कभी किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जब हम किसी की भी निंदा करते हैं, किसी की भी चुगली करते हैं, तो हमारे पुण्य कर्म समाप्त होते हैं। हमारा पुण्य उस व्यक्ति तक चला जाता है, उस व्यक्ति के पास चला जाता है जिसकी हम बुराई कर रहे होते हैं, और उस व्यक्ति के जो पाप कर्म होते हैं वो हमारे पास आ जाते हैं। इसलिए भूल से भी दूसरों की निंदा नहीं करनी चाहिए। अपने मन को रोकना चाहिए, अपने मन को वश में रखना चाहिए। इससे अमृत में स्नान करने के समान पुण्यफल की प्राप्ति होती है। वृक्षों के नीचे रहना, साधारण वस्त्र पहनना, अकेले रहना, किसी की अपेक्षा न रखना और ब्रह्मचर्य का पालन करना, ये सब परम गति को प्राप्त कराने वाले होते हैं। जिसने काम और क्रोध को जीत लिया, उसे फिर जंगल में जाकर क्या करना। अभ्यास से शास्त्र की, शील से कुल की, सत्य से क्रोध का तथा मित्र के द्वारा प्राणों की रक्षा की जाती है। जो पुरुष उत्पन्न हुए क्रोध को अपने मन में रोक लेता है, वह उस क्षमा के द्वारा सबको जीत लेता है। जो क्रोध और भय को जीत कर शांत रहता है, पृथ्वी पर उसके समान वीर और कौन है। यह ब्रह्मा जी का बताया हुआ गूढ़ उपदेश है प्यारे। हमने धर्म का हृदय सार तत्व तुम्हें बतलाया है। यज्ञ करने वालों के लोक दूसरे हैं, तपस्वियों के लोक दूसरे हैं तथा इंद्रिय संयम और मनोनिग्रह करने वाले लोगों के लोक दूसरे ही हैं। वे सभी परम सम्मानित हैं। क्षमा करने वाले पर एक ही दोष लागू होता है, दूसरा नहीं। वह यह कि क्षमाशील पुरुष को लोग शक्तिहीन मान बैठते हैं, किंतु इसे दोष नहीं मानना चाहिए, क्योंकि बुद्धिमानों का बल क्षमा ही है। जो शांति अथवा क्षमा को नहीं जानता, वह ईष्ट अर्थात यज्ञ आदि और पूर्त अर्थात तालाब आदि खुदवाना दोनों के फलों से वंचित हो जाता है। क्रोधी मनुष्य जो जप, होम और पूजन करता है, वह सब फूटे हुए घड़े से जल की भांति नष्ट हो जाता है। जो पुरुष प्रातःकाल उठकर प्रतिदिन इस पुण्यमय दमाध्याय का पाठ करता है, वह धर्म की नौका पर आरूढ़ होकर सारी कठिनाइयों को पार कर जाता है। जो दिन सदा ही इस पुण्यप्रद दमाध्याय को दूसरों को सुनाता है, वह ब्रह्मलोक को प्राप्त होता है तथा वहां से कभी नहीं गिरता। धर्म का सार सुनो और सुनकर उसे धारण करो। जो बात अपने को प्रतिकूल जान पड़े उसे दूसरों के लिए भी काम में न लाए। जो पराई स्त्री को माता के समान, पराई धन को मिट्टी के ढेले के समान और संपूर्ण भूतों को अपने आत्मा के समान जानता है, वही ज्ञानी है।
जिसकी रसोई बलि वैश्व देव के लिए और जीवन परोपकार के लिए है, वही विद्वान है। जैसे धातुओं में सुवर्ण उत्तम है, वैसे ही परोपकार सबसे श्रेष्ठ धर्म है, वही सर्वस्व है। संपूर्ण प्राणियों के हित का ध्यान रखने वाला पुरुष अमृतत्व प्राप्त करता है। पुलस्त जी कहते हैं, इस प्रकार ऋषियों ने शुनःशक के सामने धर्म के सार तत्व का प्रतिपादन करके उनके साथ वहां से दूसरे वन में प्रवेश किया। वहां भी उन्हें एक बहुत विस्तृत जलाशय दिखाई दिया, जो पद्म और उत्पलों से आच्छादित था। उस सरोवर में उतरकर उन्होंने मृणाल उखाड़े और उन्हें ढेर के ढेर किनारे पर रखकर जल से संपन्न होने वाली पुण्य क्रिया संध्या तर्पण आदि करने लगे। तत्पश्चात जब वे जल से बाहर निकले तो उन मृणालों को न देखकर परस्पर इस प्रकार कहने लगे। ऋषि बोले, हम सब लोग क्षुधा से इतना कष्ट पा रहे हैं, फिर ऐसी दशा में किस पापी और क्रूर ने मृणालों को चुरा लिया? जब इस तरह कुछ भी पता न लगा तब सबसे पहले कश्यप जी बोले, जिसने मृणाल की चोरी की हो उसे सर्वत्र सब कुछ चुराने पर, थाती रखी हुई वस्तु पर जी ललचाने का और झूठी गवाही देने का पाप लगे। वह दंभपूर्वक धर्म का आचरण और राजा का सेवन करने, मद्य और मांस का सेवन करने, सदा झूठ बोलने, सूद से जीविका चलाने और रुपया लेकर लड़की बेचने के पाप का भागी हो। वशिष्ठ जी ने कहा कि जिसने उन मृणालों को चुराया हो उसे ऋतुकाल के बिना ही मैथुन करने, दिन में सोने, एक दूसरे के यहाँ जाकर अतिथि बनने, जिस गांव में एक ही कुआं हो वहां निवास करने, ब्राह्मण होकर शूद्र जाति की स्त्री से संबंध रखने का पाप लगे और ऐसे लोगों को जिन लोकों में जाना पड़ता है वहीं पर वह भी जाए। भरद्वाज जी बोले कि जिसने मृणाल चुराए हों वह सबके प्रति क्रूर, धन के अभिमानी, सबसे डाह रखने वाले, चुगलखोर और रस बेचने वाले की गति प्राप्त करे। गौतम जी ने कहा कि जिसने मृणालों की चोरी की हो वह सदा शूद्र का अन्न खाने वाले, पर स्त्रीगामी और घर में दूसरों को न देकर अकेले मिष्टान्न भोजन करने वाले के समान पाप का भागी हो। विश्वामित्र जी बोले, जो मृणाल चुरा ले गया हो वह सदा काम परायण, दिन में मैथुन करने वाले, नित्य पातकी, पराई निंदा करने वाले और पर स्त्रीगामी की गति प्राप्त करे। जमदग्नि जी ने कहा, जिसने मृणालों की चोरी की हो वह दुर्बुद्धि मनुष्य अपने माता पिता का अपमान करने, अपनी कन्या के दिए हुए धन से अपनी जीविका चलाने के, सदा दूसरे की रसोई में भोजन करने के, पर स्त्री से संपर्क रखने के और गौओं की बिक्री करने के पाप का भागी हो। पराशर जी बोले, जिसने मृणाल चुराए हो वह दूसरों का दास एवं जन्म जन्म क्रोधी हो तथा सब प्रकार के धर्म कर्मों से हीन हो। शुनःशक ने कहा, जिसने मृणालों की चोरी की हो वह न्यायपूर्वक वेदाध्ययन करे, अतिथियों में प्रीति रखने वाला गृहस्थ हो, सदा सत्य बोले, विधिवत अग्निहोत्र करे, प्रतिदिन करे और अंतर्गे ब्रह्मलोक को जाए, अर्थात अंत समय में ब्रह्मलोक को जाए। तब ऋषियों ने कहा कि हे शुनःशक, तुमने जो शपथ की है वह तो अभीष्ट ही है, अतः तुमने हम सबके मृणालों की चोरी की है। तब शुनःशक बोले, ब्राह्मणों, मैंने ही आप लोगों के मुंह से धर्म सुनने की इच्छा से ये मृणाल छुपा दिए थे। मुझे आप लोग इंद्र ही समझें। हे मुनिवरों, आपने लोभ के परित्याग से अक्षय लोकों पर विजय पाई है, अतः इस विमान पर बैठिए, अब हम लोग स्वर्गलोक को चलें। तब महर्षियों ने इंद्र को पहचान कर उनसे इस प्रकार कहा। ऋषि बोले, हे देवराज, जो मनुष्य यहाँ आकर मध्यम पुष्कर में स्नान करे और तीन रात तक यहाँ उपवास पूर्वक निवास करे, उसे अक्षय फल की प्राप्ति होती है। वनवासी महर्षियों के लिए जो बारह वर्षों की यज्ञ दीक्षा बताई गई है, उसका पूरा पूरा फल उस मनुष्य को भी मिल जाता है। उसकी कभी दुर्गति नहीं होती। वह सदा अपने कुल वालों के साथ आनंद का अनुभव करता है तथा ब्रह्मलोक में जाकर ब्रह्मा जी के एक दिन तक अर्थात कल्प भर वहां निवास करता है। पुलस्त्य जी कहते हैं कि हे राजन, मध्यम पुष्कर में भूमि और कनिष्ठ पुष्कर में सुवर्ण का दान करना चाहिए, यही वहां के लिए दक्षिणा है। प्रथम पुष्कर के देवता श्री ब्रह्मा जी, दूसरे के भगवान श्री विष्णु तथा तीसरे पुष्कर के देवता हैं श्री रुद्र जी। इस प्रकार तीनों देवता वहां पृथक पृथक स्थित हैं। अब मैं सब व्रतों में उत्तम महापातक नाशन नामक व्रत का वर्णन करता हूँ। यह भगवान शंकर का बताया हुआ व्रत है। रात्रि को अन्न तैयार करके कुटुंब वाले ब्राह्मण को बुलाएं, अर्थात जिस ब्राह्मण का परिवार हो उस ब्राह्मण को परिवार सहित आमंत्रित करें। उसे भोजन कराकर एक गौ, सुवर्णमय चक्र से युक्त त्रिशूल तथा दो वस्त्र अर्थात धोती और चद्दर दान करें। जो मनुष्य इस प्रकार से व्रत करता है वह शिवलोक में जाकर आनंद का अनुभव करता है। यही महापातक नाशन व्रत है, जो एक दिन एक भुक्त व्रती रहकर एक ही अन्न का भोजन करके दूसरे दिन तिलमयी धेनु और वृषभ का दान करता है, वह भगवान शंकर के पद को प्राप्त होता है। यह पाप और शोकों का नाश करने वाला रुद्र व्रत है, जो एक वर्ष तक एक दिन का अंतर देकर रात्रि में भोजन करता है तथा वर्ष पूरा होने पर नील कमल, सुवर्णमय कमल और चीनी से भरा हुआ पात्र एवं बैल दान करता है, वह भगवान श्री विष्णु के धाम को प्राप्त होता है। यह नील व्रत कहलाता है। जो मनुष्य आषाढ़ से लेकर चार महीनों तक तेल की मालिश छोड़ देता है और भोजन की सामग्री दान करता है, वह भगवान श्री हरि के धाम में जाता है। यह मनुष्यों को प्रसन्न करने वाला होने के कारण प्रीति व्रत कहलाता है।
जो चैत्र के महीने में दही, दूध, घी और गुड़ का त्याग करता है और गौरी की प्रसन्नता के उद्देश्य से ब्राह्मण दंपति का पूजन करके उन्हें महीन वस्त्र और रस से भरे हुए पात्र दान करता है, उस पर श्री गौरी देवी प्रसन्न हो जाती हैं। यह गौरी व्रत भवानी का लोक प्रदान करने वाला होता है, जो आषाढ़ आदि चातुर्मास में कोई भी फल नहीं खाता तथा चौमासा बीतने पर घी और गुड़ के साथ एक घड़ा एवं कार्तिक की पूर्णिमा को पुनः कुछ सुवर्ण ब्राह्मण को दान देता है, वह रुद्रलोक को प्राप्त होता है। यह शिव व्रत कहलाता है, भगवान शिव का व्रत। जो मनुष्य हेमंत और शिशिर में पुष्पों का सेवन छोड़ देता है तथा अपनी शक्ति के अनुसार सोने के तीन फूल बनवाकर फाल्गुन मास की पूर्णिमा को भगवान श्री शिव और श्री विष्णु की प्रसन्नता के लिए उनका दान करता है, वह परम पद को प्राप्त होता है और इस व्रत को कहते हैं सौम्य व्रत। जो फाल्गुन मास से आरंभ करके प्रत्येक मास की तृतीया को नमक छोड़ देता है और वर्ष पूर्ण होने पर भवानी की प्रसन्नता के लिए ब्राह्मण दंपति का पूजन करके उन्हें शैया और आवश्यक सामग्रियों सहित गृह दान करता है, अर्थात घर का दान करता है, वह एक कल्प तक गौरी लोक में निवास करता है। इसे सौभाग्य व्रत कहते हैं। जो द्विज एक वर्ष तक मौन भाव से संध्या करता है और वर्ष के अंत में घी का घड़ा, दो वस्त्र, धोती और चद्दर, तिल और घंटा ब्राह्मण को दान करता है, वह सारस्वत लोक को प्राप्त होता है, जहां से फिर इस संसार में लौटना नहीं पड़ता। यह रूप और विद्या प्रदान करने वाला सारस्वत नामक व्रत है। प्रतिदिन गोबर का मंडल बनाकर उसमें अक्षतों द्वारा कमल बनाएं। उसके ऊपर भगवान श्री शिव और भगवान श्री विष्णु की प्रतिमा रखकर उसे घी से स्नान कराएं, फिर विधिवत पूजन करें। इस प्रकार जब एक वर्ष बीत जाए तब सामगान करने वाले ब्राह्मण को शुद्ध सोने का बना हुआ आठ अंगुल का कमल और तिल की धेनु दान करें। ऐसा करने वाला पुरुष शिवलोक में प्रतिष्ठित होता है। यह सामव्रत कहा गया है। नवमी तिथि को एक भुक्त रहकर एक ही अन्न का भोजन करके कुमारी कन्याओं को भक्तिपूर्वक भोजन कराएं तथा गौ, सुवर्ण, सिला हुआ अंगा, धोती, चद्दर तथा सोने का सिंहासन अगर ब्राह्मण को दान करें तो इससे वह शिवलोक को जाता है। अरबों जन्म तक स्वरूपवान बना रहता है और शत्रु उसे कभी परास्त नहीं कर पाते। यह मनुष्यों को सुख देने वाला वीर व्रत नामक व्रत है। चैत्र से आरंभ करके चार महीनों तक प्रतिदिन लोगों को बिना मांगे जल पिलाएं और इस व्रत की समाप्ति होने पर अन्न, वस्त्र सहित जल से भरा हुआ माट अर्थात मटका, तिल से पूर्ण पात्र तथा सुवर्ण दान करें। ऐसा करने वाला पुरुष ब्रह्मलोक में सम्मानित होता है। यह उत्तम आनंद व्रत है।
जो पुरुष मांस का बिल्कुल परित्याग करके व्रत का आचरण करे और उसकी पूर्ति के निमित्त गौ तथा सोने का मृग दान करे, वह अश्वमेघ यज्ञ का फल प्राप्त करता है। इसका नाम है अहिंसा व्रत। एक कल्प तक इसका फल भोगकर अंत में मनुष्य राजा होता है। माघ के महीने में सूर्योदय के पहले स्नान करके द्विज दंपति का पूजन करें तथा उन्हें भोजन कराकर यथाशक्ति वस्त्र और आभूषण दान करें। यह सूर्य व्रत है। इसका अनुष्ठान करने वाला पुरुष एक कल्प तक सूर्यलोक में निवास करता है। आषाढ़ आदि चार महीनों में प्रतिदिन प्रातः स्नान करें, फिर कार्तिक की पूर्णिमा के दिन ब्राह्मणों को भोजन कराकर गौ का दान करें तो वह मनुष्य भगवान श्री विष्णु के धाम को प्राप्त होता है और इस व्रत का नाम है विष्णु व्रत, जो एक अयन से दूसरे अयन तक पुष्प और घृत का सेवन छोड़ देता है, अर्थात दक्षिणायन से उत्तरायण या फिर उत्तरायण से दक्षिणायन। तो एक अयन से दूसरे अयन तक पुष्प और घृत का सेवन छोड़ देता है और व्रत के अंत में फूलों का हार और घृत मिश्रित खीर ब्राह्मण को दान करता है, वह शिवलोक में जाता है। इसका नाम है शील व्रत। जो नियत काल तक प्रतिदिन संध्या के समय दीप दान करता है तथा घी और तेल का सेवन नहीं करता, फिर व्रत समाप्त होने पर ब्राह्मण को दीपक, चक्र, शूल, सोना, धोती और चद्दर दान करता है, वह इस संसार में तेजस्वी होता है तथा अंत में रुद्रलोक को जाता है। यह दीप्ति व्रत है, जो कार्तिक मास से आरंभ करके प्रत्येक मास की तृतीया को रात के समय गोमूत्र में पकाई हुई जौ की लपसी खाकर रहता है और वर्ष समाप्त होने पर गौ का दान करता है। वह एक कल्प तक गौरी लोक में निवास करता है तथा उसके बाद इस लोक में राजा होता है। इस व्रत का नाम है रुद्र व्रत। यह सदा कल्याण करने वाला है, जो चार महीनों तक चंदन लगाना छोड़ देता है तथा अंत में सीपी, चंदन, अक्षत और दो श्वेत वस्त्र, धोती और चद्दर किसी ब्राह्मण को दान करता है, वह वरुण लोक में जाता है। यह दृढ़ व्रत कहलाता है। सोने का ब्रह्मांड बनाकर उसे तिल की ढेरी में रखें तथा मैं अहंकार रूपी तिल का दान करने वाला हूं ऐसी भावना करके घी से अग्नि को तथा दक्षिणा से ब्राह्मण को तृप्त करें। फिर माला, वस्त्र तथा आभूषणों द्वारा ब्राह्मण दंपति का पूजन करके विश्वात्मा की तृप्ति के उद्देश्य से किसी शुभ दिन को अपनी शक्ति के अनुसार तीन तोले से अधिक सोना तथा तिल सहित ब्रह्मांड ब्राह्मण को दान करें। ऐसा करने वाला पुरुष पुनर्जन्म से रहित होकर ब्रह्म पद को प्राप्त होता है। इसका नाम है ब्रह्मव्रत। यह मनुष्यों को मोक्ष देने वाला है, जो तीन दिन तक केवल दूध पीकर रहता है और अपनी शक्ति के अनुसार एक तोले से अधिक सोने का कल्प वृक्ष बनवाकर उसे एक सेर चावल के साथ ब्राह्मण को दान करता है, वह भी ब्रह्मपद को प्राप्त होता है। यह कल्पवृक्ष व्रत है, जो एक महीने तक उपवास करके ब्राह्मण को सुंदर गौ दान करता है, वह भगवान श्री विष्णु के धाम को प्राप्त होता है। इसका नाम है भीम व्रत।
जो 20 तोले से अधिक सोने की पृथ्वी बनवाकर दान करता है और दिन भर दूध पीकर रह जाता है, वह रुद्रलोक में प्रतिष्ठित होता है। और इस व्रत का नाम है धनप्रद और यह 700 कल्पांतक तक अपना फल देता रहता है। माघ अथवा चैत्र में गुड़ की गौ बनाकर दान करें, इसका नाम है गुड़ व्रत। इसका अनुष्ठान करने वाला पुरुष गौलोक में सम्मान पाता है। और अब परम आनंद प्रदान करने वाले महाव्रत का वर्णन करता हूँ, जो पंद्रह दिन तक उपवास करके ब्राह्मण को दो कपिला गौ में दान करता है, वह देवता और असुरों से पूजित होकर ब्रह्मलोक में जाता है तथा कल्प के अंत में सबका सम्राट होता है। इसका नाम है प्रभाव्रत, जो एक वर्ष तक केवल एक ही अन्न का भोजन करता है और भक्ष्य पदार्थों अर्थात खाने पीने की सामग्रियों के साथ जल का घड़ा दान करता है, वह कल्प पर्यंत तक शिवलोक में निवास करता है। और इस व्रत का नाम है प्राप्ति व्रत, जो प्रत्येक अष्टमी को रात्रि में एक ही बार भोजन करता है और वर्ष समाप्त होने पर दूध देने वाली गौ का दान करता है, वह इंद्रलोक में जाता है। इसे सुगति व्रत कहते हैं। जो मनुष्य वर्षा आदि चार ऋतुओं में ब्राह्मण को ईंधन का दान करता है और अंत में घी तथा गौ का दान करता है, वह पर ब्रह्म को प्राप्त होता है। यह सब पापों का नाश करने वाला वैश्वानर व्रत है, जो एक वर्ष तक प्रतिदिन खीर खाकर रहता है और व्रत समाप्त होने पर ब्राह्मण को एक गाय और एक बैल दान करता है, वह एक कल्प तक लक्ष्मी लोक में निवास करता है। इसका नाम है देवी व्रत, जो प्रत्येक सप्तमी को एक बार रात्रि में भोजन करता है और वर्ष समाप्त होने पर दूध देने वाली गौ का दान करता है, उसे सूर्यलोक की प्राप्ति होती है। इस व्रत का नाम है भानु व्रत, जो भगवान सूर्य के निमित्त किया जाता है, जो प्रत्येक चतुर्थी को एक बार रात्रि में भोजन करता है और वर्ष के अंत में सोने का हाथी दान करता है, उसे शिवलोक की प्राप्ति होती है। यह वैनायक व्रत है, भगवान गणेश के निमित्त धारण किया जाता है। जो मनुष्य चौमासे भर अर्थात चातुर्मास में बड़े बड़े फलों का परित्याग करके कार्तिक में सोने के फल का दान करता है और हवन कराकर ब्राह्मण को अंत में गाय और बैल का दान करता है, उसे सूर्यलोक की प्राप्ति होती है। इस व्रत का नाम है सौर व्रत, जो बारह द्वादशियों को उपवास करके अपनी शक्ति के अनुसार गौ, वस्त्र और सुवर्ण के द्वारा ब्राह्मणों की पूजा करता है, वह परम पद को प्राप्त होता है। यह विष्णु व्रत है, जो प्रत्येक चतुर्दशी को एक बार रात्रि में भोजन करता और वर्ष की समाप्ति होने पर एक गाय और एक बैल दान करता है, उसे रुद्रलोक की प्राप्ति होती है। इसे त्रयंबक व्रत कहते हैं। जो सात रातों तक उपवास करके ब्राह्मण को घी से भरा हुआ घड़ा दान करता है, वह ब्रह्मलोक को प्राप्त होता है। इसका नाम है वर व्रत। जो काशी जाकर दूध देने वाली गौ का दान करता है, वह एक कल्प तक इंद्रलोक में निवास करता है। इस व्रत का नाम है मित्र व्रत।
जो एक वर्ष तक तांबुल का सेवन छोड़कर अंत में गौदान करता है, वह वरुण लोक को जाता है। इसका नाम है वारुण व्रत। जो चांद्रायण व्रत करके सोने का चंद्रमा बनवाकर दान देता है, उसे चंद्रलोक की प्राप्ति होती है और यह चंद्र व्रत कहलाता है। जो ज्येष्ठ मास में पंचाग्नि में तपकर अंत में अष्टमी या चतुर्दशी को सोने की गऊ का दान करता है, वह स्वर्ग को जाता है। यह रुद्र व्रत कहलाता है। और जो प्रत्येक तृतीया को शिव मंदिर में जाकर एक बार हाथ जोड़ता है और वर्ष पूर्ण होने पर दूध देने वाली गऊ का दान करता है, उसे देवी लोक की प्राप्ति होती है। इसका नाम है भवानी व्रत। जो माघ भर गीला वस्त्र पहनता और सप्तमी को गोदान करता है, वह कल्प पर्यंत स्वर्ग में निवास करके अंत में इस पृथ्वी पर राजा होता है। इसे तापक व्रत कहते हैं। जो तीन रात उपवास करके फाल्गुन की पूर्णिमा को घर का दान करता है, उसे आदित्य लोक की प्राप्ति होती है। यह धाम व्रत है। जो व्रत रहकर तीनों संध्याओं में प्रातः, मध्यान्ह एवं सायंकाल में भूषणों द्वारा अर्थात गहनों के द्वारा ब्राह्मण दंपति की पूजा करता है, उसे मोक्ष मिलता है। यह मोक्ष व्रत कहलाता है। जो शुक्ल पक्ष की द्वितीया के दिन ब्राह्मण को नमक से भरा हुआ पात्र, वस्त्र से ढका हुआ कांसे का बर्तन तथा दक्षिणा देता है और व्रत समाप्त होने पर गोदान करता है, वह भगवान श्री शिव के लोक में जाता है तथा एक कल्प के बाद राजाओं का भी राजा होता है। इस व्रत का नाम है सोम व्रत। जो हर प्रतिपदा को एक ही अन्न का भोजन और वर्ष समाप्त होने पर कमल का दान करता है, वह वैश्वानर लोक में जाता है। इस व्रत को कहते हैं अग्निव्रत। और जो प्रत्येक दशमी को एक ही अन्न का भोजन करता है और वर्ष समाप्त होने पर दस गौएं तथा सोने का दीप दान करता है, वह ब्रह्मांड का स्वामी होता है। इसका नाम है विश्वव्रत। यह बड़े बड़े पातकों का नाश करने वाला है। जो स्वयं कन्यादान करता तथा दूसरे की कन्याओं का विवाह करा देता है, वह अपनी इक्कीस पीढ़ियों सहित ब्रह्मलोक में जाता है। क्योंकि कन्यादान से बढ़कर दूसरा कोई दान नहीं है, विशेषतः पुष्कर में, और वहां भी कार्तिक मास की पूर्णिमा को जो कन्यादान करेंगे उनका तो स्वर्ग में अक्षयवास हो जाता है। जो मनुष्य जल में खड़े होकर तिल की पीठी के बने हुए हाथी को रत्नों से विभूषित करके ब्राह्मण को दान देते हैं, उन्हें इंद्रलोक की प्राप्ति होती है। और जो मनुष्य भक्तिपूर्वक इन उत्तम व्रतों का वर्णन पढ़ता और सुनता है, वह सौ मनमंत्रों तक गंधर्वों का स्वामी होता है। स्नान के बिना न तो शरीर ही निर्मल होता है और न ही मन की शुद्धि होती है। अतः मन की शुद्धि के लिए सबसे पहले स्नान का विधान है। घर में रखे हुए अथवा तुरंत के निकाले हुए जल से स्नान करना चाहिए। किसी जलाशय या नदी का स्नान सुलभ हो तो और भी उत्तम है। मंत्रवेत्ता विद्वान पुरुष को मूल मंत्र के द्वारा तीर्थ की कल्पना कर लेनी चाहिए। ओम नमो नारायणाय, यह मूल मंत्र बताया गया है। पहले हाथ में कुशा लेकर विधिपूर्वक आचमन करें तथा मन और इंद्रियों को संयम में रखते हुए बाहर और भीतर से पवित्र रहें। फिर चार हाथ का चौकोर मंडल बनाकर उसमें इस प्रकार से इन मंत्रों के द्वारा भगवती गंगा का आवाहन करें। हे गंगे, तुम भगवान श्री विष्णु के चरणों से प्रकट हुई हो। श्री विष्णु ही तुम्हारे देवता हैं, इसीलिए तुम्हें वैष्णवी कहते हैं। हे देवी, तुम जन्म से लेकर मृत्यु तक समस्त पापों से मेरी रक्षा करो। स्वर्ग, पृथ्वी और अंतरिक्ष में कुल साढ़े तीन करोड़ तीर्थ हैं। यह वायु देवता का कथन है। हे माता जानवी, वे सभी तीर्थ तुम्हारे भीतर मौजूद हैं। देवलोक में तुम्हारा नाम नंदिनी और नलिनी है। इनके सिवा दक्षा, पृथ्वी, सुभगा, विश्वकाया, शिवा, अमृता, विद्याधरी, महादेवी, लोक प्रसादिनी, जानवी, शांता और शांति प्रदायिनी, ये तुम्हारे अनेकों नाम हैं। जहाँ स्नान के समय इन पवित्र नामों का कीर्तन होता है, वहाँ त्रिपथगामिनी भगवती गंगा उपस्थित हो जाती हैं। क्षेमा सात बार उपर्युक्त नामों का जप करके संपुट के आकार में दोनों हाथों को जोड़कर उनमें जल लें। फिर तीन, चार, पाँच या फिर सात बार मस्तक पर डालें। फिर विधि पूर्वक मृत्तिका को अभिमंत्रित करके अर्थात मिट्टी को अभिमंत्रित करके अपने अंगों में लगाएं। मृत्तिका को अभिमंत्रित करने का मंत्र इस प्रकार से है। अश्वक्रांते रथक्रांते विष्णुक्रांते वसुंधरे मृत्तिके हर मे पापम यन्मया दुष्कृतं कृतम्। उद्धृतासि वराहेण कृष्णेन सतबाहुना नमस्ते सर्वलोकानां प्रभवारणी सुव्रते। अर्थात हे वसुंधरे, तुम्हारे ऊपर अश्व और रथ चला करते हैं। भगवान श्री विष्णु ने भी वामन रूप से तुम्हें एक पैर से नापा था। हे मृत्तिके, मैंने जो भी बुरे कर्म किए हों, मेरे उन सब पापों को तुम हर लो। हे देवी, भगवान श्री विष्णु ने सैकड़ों भुजाओं वाले वाराह का रूप धारण करके तुम्हें जल से बाहर निकाला था। तुम संपूर्ण लोकों की उत्पत्ति के लिए अरणि के समान हो। हे सुव्रते, तुम्हें मेरा नमस्कार है। इस प्रकार से मृत्तिका लगाकर पुनः स्नान करें। फिर विधिवत आचमन करके उठें और शुद्ध सफेद धोती एवं चद्दर धारण करके त्रिलोकी को तृप्त करने के लिए तर्पण करें। सबसे पहले ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र और प्रजापति का तर्पण करें। तत्पश्चात देवता, यक्ष, नाग, गंधर्व, श्रेष्ठ अप्सराएं, क्रूर सर्प, गरुड़ पक्षी, वृक्ष, जंभक आदि असुर, विद्याधर, मेघ, आकाशचारी जीव, निराधार जीव, पापी जीव तथा धर्मपरायण जीवों को तृप्त करने के लिए मैं जल देता हूँ, यह कहकर उन सबको जलांजलि दें। देवताओं का तर्पण करते समय यज्ञोपवीत को बाएं कंधे पर डाले रखें। तत्पश्चात उसे गले में माला की भांति कर लें और मनुष्यों, ऋषियों तथा ऋषि पुत्रों का भक्तिपूर्वक तर्पण करें। सनक, सनंदन, सनातन, कपिल, आसुरी, वोढ़ू और पंचशिखाएं, ये सभी मेरे दिए जल से सदा तृप्त हों, ऐसी भावना करके जल दें। इसी प्रकार मरीचि, अत्रि, अंगिरा, पुलस्त्य, पुलह, क्रतु, प्रचेता, वशिष्ठ, भृगु, नारद तथा संपूर्ण देवर्षियों एवं ब्रह्मर्षियों का अक्षत सहित जल के द्वारा तर्पण करें। इसके बाद यज्ञोपवीत को दाएं कंधे पर करके बाएं घुटने को पृथ्वी पर टेक कर बैठें।
फिर अग्निस्वाद, सौम्य हविष्मान, उष्मप, सुकाली, बहिर्षद तथा आज्यप नाम के पितरों का तिल और चंदन युक्त जल से भक्तिपूर्वक तर्पण करें। इसी प्रकार हाथों में कुश लेकर पवित्र भाव से परलोकवासी पिता, पितामह आदि और मातामह आदि का नाम गोत्र का उच्चारण करते हुए तर्पण करें। इसी क्रम से विधि और भक्ति के साथ सबका तर्पण करके इन मंत्रों का उच्चारण करें। जो लोग मेरे बांधव ना हो, जो मेरे बांधव हों तथा जो दूसरे किसी जन्म में भी मेरे बांधव रहे हों, वे सब मेरे इस दिए हुए जल से तृप्त हों। उनके सिवा और भी जो कोई भी प्राणी मुझसे जल की अभिलाषा रखते हों, वे भी तृप्ति का लाभ करें। ऐसा कहकर उनके उद्देश्य से जल गिराएं। तत्पश्चात विधि पूर्वक आचमन करके अपने आगे पुष्प और अक्षतों से कमल की आकृति बनाएं। फिर यत्नपूर्वक सूर्यदेव के नाम का उच्चारण करते हुए अक्षत, पुष्प और रक्त चंदन मिश्रित जल से अर्घ्य दें। अर्घ्यदान का मंत्र इस प्रकार है। नमस्ते विश्वरूपाय, नमस्ते ब्रह्मरूपिणे, सहस्त्ररश्मये नित्यं, नमस्ते सर्वतेजसे, नमस्ते रुद्रवपुषे, नमस्ते भक्तवत्सल, पद्मनाभ नमस्तेस्तु कुण्डलाङ्गदभूषित, नमस्ते सर्वलोकेषु सुप्तांस्तान् प्रतिबुध्यसे, सुकृतं दुष्कृतं चैव सर्वं पश्यसि सर्वदा। सत्यदेव नमस्तेस्तु प्रसीद मम भास्कर, दिवाकर नमस्तेस्तु प्रभाकर नमोस्तु ते। अर्थात हे भगवान सूर्य, आप विश्व रूप और ब्रह्म स्वरूप हैं। इन दोनों रूपों में आपको नमस्कार है। आप सहस्त्रों किरणों से सुशोभित और सबके तेज रूप हैं। आपको सदा नमस्कार है। हे भक्तवत्सल, रुद्र रूपधारी आप परमेश्वर को बारंबार नमस्कार है। कुंडल और अंगद आदि आभूषणों से विभूषित हे पद्मनाभ, आपको नमस्कार है। हे भगवान, आप संपूर्ण लोकों के सोए हुए जीवों को जगाते हैं। आपको मेरा प्रणाम है। आप सदा सबके पाप पुण्य को देखा करते हैं। हे सत्यदेव, आपको नमस्कार है। हे भास्कर, मुझ पर प्रसन्न होइए। हे दिवाकर, आपको नमस्कार है। हे प्रभाकर, आपको नमस्कार है। इस प्रकार सूर्यदेव को नमस्कार करके तीन बार उनकी प्रदक्षिणा करें। फिर तिल, गौ और सुवर्ण को स्पर्श करके अपने घर में जाएं और वहां भगवान की पावन प्रतिमा का पूजन करें। तदनंतर भगवान को भोग लगाकर बलि वैश्वदेव करने के पश्चात पहले ब्राह्मणों को भोजन कराकर पीछे स्वयं भोजन करें। इस विधि से नित्य कर्म करके समस्त ऋषियों ने सिद्धि प्राप्त की है। पुलस्त्य जी कहते हैं कि हे राजन, पूर्व काल की बात है, बृहत नामक कल्प में धर्ममूर्ति नाम के एक राजा थे, जिनकी इंद्र के साथ मित्रता हुआ करती थी। उन्होंने सहस्त्रों दैत्यों का वध किया था। सूर्य और चंद्रमा भी उनके तेज के सामने प्रभाहीन जान पड़ते थे। उन्होंने सैकड़ों शत्रुओं को परास्त किया था। वे इच्छानुसार रूप धारण कर सकते थे। मनुष्यों से उनकी कभी पराजय नहीं हुई थी। उनकी पत्नी का नाम था भानुमति।
वह त्रिभुवन में सबसे सुंदरी थी। उसने लक्ष्मी जी की भांति अपने रूप से देव सुंदरियों को भी मात कर दिया था। भानुमति ही राजा की पटरानी थी। वे उसे प्राणों से भी बढ़कर मानते थे। एक दिन राज्यसभा में बैठे हुए महाराज धर्ममूर्ति विस्मय विमुग्ध होकर मुनिश्रेष्ठ वशिष्ठ को प्रणाम करके पूछते हैं, हे भगवान, किस धर्म के प्रभाव से मुझे सर्वोत्तम लक्ष्मी जी की प्राप्ति हुई है? मेरे शरीर में जो सदा उत्तम और विपुल तेज भरा रहता है, इसका क्या कारण है? वशिष्ठ जी ने कहा कि हे राजन, प्राचीन काल में एक लीलावती नाम की वैश्या थी, जो सदा भगवान शंकर के भजन में तत्पर रहती थी। एक बार उसने पुष्कर में चतुर्दशी को नमक का पहाड़ बनाकर सोने की बनी देव प्रतिमा के साथ विधि पूर्वक दान किया था। शुद्ध नाम का एक सुनार था जो लीलावती के घर में नौकर का काम किया करता था। उसी ने बड़ी श्रद्धा के साथ मुख्य मुख्य देवताओं की सुवर्णमयी प्रतिमाएं बनाई थी, जो देखने में अत्यंत सुंदर तथा शोभा संपन्न थी। धर्म का काम समझकर उसने उन प्रतिमाओं के बनाने में कोई मजदूरी भी नहीं ली थी। उस नमक के पर्वत पर जो सोने के वृक्ष लगाए गए थे, उन्हें उस सुनार की स्त्री ने तपाकर देदीप्यमान बना दिया था। सुनार की पत्नी भी लीलावती के घर परिचारिका का काम करती थी। उन्हीं दोनों ने ब्राह्मणों की सेवा से लेकर सारा कार्य संपन्न किया था। तदनंतर दीर्घकाल के पश्चात लीलावती वैश्या सब पापों से मुक्त होकर शिवजी के धाम को चली गई तथा वह सुनार जो दरिद्र होने पर भी अत्यंत सात्विक था और जिसने वैश्या से मजदूरी नहीं ली थी, वो आप ही हैं। उसी पुण्य के प्रभाव से आप सातों द्वीपों के स्वामी तथा हजारों सूर्यों के समान तेजस्वी हुए हैं। सुनार की ही भांति उसकी पत्नी ने भी सोने के वृक्षों और देव मूर्तियों को कांतिमान बनाया था, इसीलिए वही आपकी महारानी भानुमति हुई है। प्रतिमाओं को जगमग बनाने के कारण महारानी का रूप अत्यंत सुंदर हुआ है और उसी पुण्य के प्रभाव से आप मनुष्य लोक में अपराजित हुए हैं तथा आपको आरोग्य और सौभाग्य से युक्त राज्य लक्ष्मी प्राप्त हुई है। इसलिए आप भी विधि पूर्वक धान्य पर्वत आदि दस प्रकार के पर्वत बनाकर उनका दान कीजिए। पुलस्त्य जी कहते हैं कि राजा धर्ममूर्ति ने बहुत अच्छा कहकर वशिष्ठ जी के वचनों का आदर किया और अनाज आदि के पर्वत बनाकर उन सब का विधि पूर्वक दान किया। तत्पश्चात वे देवताओं से पूजित होकर महादेव जी के परम धाम को चले गए। जो मनुष्य इस प्रसंग का भक्तिपूर्वक श्रवण करता है वह भी पाप रहित होकर स्वर्गलोक में जाता है। हे राजन, अन्न आदि पर्वतों के दान का पाठ मात्र करने से दुष्स्वप्नों का नाश हो जाता है। फिर जो इस पुष्कर में शांतचित्त होकर सब प्रकार के पर्वतों का स्वयं ही दान करता है, उसको मिलने वाले फल का क्या वर्णन हो सकता है।
हरे कृष्णा। आज की कथा में आपने बहुत सारे ऐसे व्रत, बहुत सारे ऐसे दान के विषय में जाना जिन्हें करने से अनंत गुना पुण्य फलों की प्राप्ति होती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है और तमाम तरह के जो पुण्य लोक होते हैं उन लोकों में स्थान मिलता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की कथा आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि आप लोगों के लाइक्स बहुत कम आते हैं। मतलब जितने भक्त प्रतिदिन कथाएं सुनते हैं कम से कम उतने लाइक्स तो आने ही चाहिए प्रतिदिन की कथा में। तो लाइक करना आप लोग भूल जाते हैं शायद, इसलिए कथा प्रारंभ होने से पहले ही कथा को लाइक कर दिया कीजिए। और इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना तो बिल्कुल मत भूला कीजिए।